नमस्कार, अवनी हिंदुस्तानी की तरफ से भारत माता की जय। पहली अप्रैल को हमेशा मैं राहुल गांधी दिवस के रूप में मनाती हूँ, क्योंकि अगर राहुल गांधी ना होते तो हमें नेशनल लेवल का कॉमेडियन नहीं मिलता। दूसरी बात कि एक गधे के पीछे इतने सारे गधे जो एक पचास साल के बूढ़े को युवा नेता युवा नेता, ना अकल ना शक्ल, फिर भी प्रधानमंत्री बनने का जो सपना देखता है, तो इससे ज़्यादा बुद्धि से पैदल इंसान कोई हो ही नहीं सकता है। तो इस दिन को मैं बहुत अच्छे से राहुल गांधी को याद करके मनाती हूँ। दूसरा कि जो इंसान खुद भाड़े की सरनेम लेके घूम रहा है, वो इंसान आरएसएस को मिटा देने की बात करता है, मतलब उसकी बुद्धि का किस लेवल की है वो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। जिसका खुद का फैमिली बैकग्राउंड, उनकी माताजी क्या इज़्ज़तदार काम करती थी इटली में, वो तो बहुत ही प्रचलित है। अगर इटली में जाए तो आज भी लोग उनको किस नज़र से देखेंगे, जो उनके माताजी के समय पे जो ग्राहक रह चुके होंगे वो उनको किस नज़र से देखेंगे, वो राहुल गांधी को शायद समझ में नहीं आता है। इस वजह से कभी-कभी मैं सोचती हूँ कि राहुल नरेंद्र मोदी जी की सबसे बड़ी फ़ैन मैं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि नहीं, मेरे से भी ज़्यादा एक बहुत बड़ा फ़ैन है नरेंद्र मोदी का, और वो है राहुल गांधी का स्क्रिप्ट राइटर। मतलब वो इस गधे को और फर्निश्ड करके कैसे सर्टिफाइड गधा बनाया जाए, उस हिसाब से उसके भाषण लिखना, तो वो एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी पहली अप्रैल को राहुल गांधी दिवस के रूप में मनाएं, क्योंकि वो मंद बुद्धि ना होता तो आज ढाई हज़ार पाँच सौ आप कभी नहीं सुन पाते, आप कभी भी आलू से सोना बनाने वाली तरकीब ना सोच पाते, आप कहीं भी जाए तो अपनी इज्जत का फालूदा कैसे करवाना उसमें उन, उन्होंने मास्टरी हासिल करी है। तो इस इंसान को हम बारह महीना जूते चप्पलों की तरह पीटते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि एक दिन इनके नाम पे किया जाए। तो पहली अप्रैल को मंद बुद्धि दिवस के रूप में मैं राहुल गांधी दिन के हिसाब से मनाना चाहूँगी। आप भी ज़रूर मनाएं। भारत माता की जय।